तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न बताने वाला हूँ। तो देखिए, जो कि वेक्टर से है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके खास करके एग्जाम के लिए, जो कि बिल्कुल पूछा जाएगा। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में आप लोग बने रहिए, अंत तक बने रहिए, देखिए मज़ा आने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बताना चाहेंगे आपको कि यदि कोई दो बिंदु एक बिंदु दिया रहे, अगर कोई एक बिंदु दिया रहे, एक बिंदु मान लिया जाए कि अगर दे देगा ए बराबर एक्स वाई जेड का कहता है स्थिति, स्थिति सदिश, स्थिति सदिश क्या होगा। जब अगर कोई एक बिंदु दे देगा एक्स वाई जेड और कहेगा कि उसका स्थिति सदिश क्या होगा, तो कुछ नहीं करना है, बिल्कुल आसान है। यानी, यानी इसका स्थिति सदिश क्या हो जाएगा, ओ ए बराबर वेक्टर ओ ए बराबर ए एक्स के साथ आई कैप लगाइए, प्लस वाई के साथ जे कैप लगाइए और प्लस जेड के साथ के कैप लगाइए। यही आपका हो गया स्थिति सदिश। चलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ गए होंगे फार्मूला। नेक्स्ट फार्मूला कहता है कि कोई सदिश दे देगा वेक्टर ए बराबर टू आई कैप, चलिए यहाँ पर हम लोग एक्स लेते हैं, X I cap plus Y J cap और प्लस जेड के कैप, तो कहेगा इसका पूछ देगा कि मापांक क्या पूछ देगा, मापांक पूछ देगा, पूछेगा इसका तो मापांक, या, या पूछ सकता है कि मोड ए बराबर क्या होगा, बात एक ही है, मैग्नीट्यूड यानी कि इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, अगर ए यानी कोई वेक्टर दे देगा, सदिश दे देगा और उसका है कि मैग्नीट्यूड क्या होगा, उसका मापांक पूछ देगा, तो सबसे सिंपली बात क्या करना है आपको, root under, root under X one का स्क्वायर जोड़ वाई वन का स्क्वायर जोड़ जेड वन का स्क्वायर, यही होता है मापांक यानी मैग्नीट्यूड ए का। अगर सेकंड बात, अगर दो स्थिति सदिश दिया हुआ रहे, जैसे ए आई कैप यहाँ पर दिया हुआ है A I cap plus B one J cap plus C one K cap, और एक दिया है ओ बी स्थिति सदिश है A two I cap plus B two J cap plus C two K cap, तो क्या पूछता है आपसे, तो आपसे पूछता है तो ए बी क्या होगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, इसमें ए बी पूछ रहा है तो बी में से आपको एक को घटा देना है, यानी जो बी आप सदिश देख रहे हैं यानी ओ बी देख रहे हैं, यानी पीछे जो बी रहता है पीछे उसमें से आपको घटा देना होता है। नेक्स्ट तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ओ बी है, पूछ रहा है ए बी, तो हम लोग बी में से ए को घटा देंगे, यानी कि ओ बी में से ओ ए को घटा देंगे, तो सिंपली क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसको में से इसको घटाएंगे तो A two minus A one I cap plus B two minus B one, B two minus B one J cap और plus C two minus C one, C two minus C one K cap. तो यही दोस्तों आपका मान मिल जाएगा ए बी का मान। अगर यहाँ कहता बी ए का मान, क्या कहता बी ए का मान, बी ए का मान यानी वेक्टर बी ए पूछता, तो सिंपली क्या कहते हैं हम लोग बी ए, तो इसका मतलब कि ओ ए में से ए बी को घटा दें, यानी O A minus O B, ये करना होता। तो चलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा। आइए हम लोग अब सीधे चलते हैं प्रश्न की ओर। तो ये आपको बताए होंगे स्थिति सदिश कैसे ज्ञात करते हैं। जब कोई एक बिंदु दिया रहेगा तो स्थिति सदिश का फॉर्मूला ये होता है। अच्छा, जब वेक्टर दिया हुआ रहता है, जब एक वेक्टर दिया रहे तो इसका मापांक पूछेगा या मैग्नीट्यूड पूछेगा, यानी ये ए है, वेक्टर ए है, आप लोग समझिएगा। तो ये वेक्टर ए है का मोड, या हम लोग इसी को मापांक बोलते हैं या उसको मैग्नीट्यूड हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं। तो मैग्नीट्यूड हम लोग root under X one square plus Y one square plus Z का स्क्वायर निकाल देंगे। अच्छा, जब दो स्थिति सदिश दिया रहे, बिंदु ओ का स्थिति सदिश ओ ए और बिंदु बी का स्थिति सदिश ओ बी दिया रहे, दो का स्थिति सदिश, तो हम लोग ए बी वेक्टर कैसे ज्ञात करते हैं और बी वेक्टर कैसे ज्ञात करते हैं, ये आपको समझ में आएगा। अब आइए चलते हैं प्रश्न की ओर। तो आइए दोस्तों अब हम लोग जानते हैं, यानी हम लोग अब सीधे प्रश्न पर आते हैं और प्रश्न को हम लोग हल करते हैं। तो देखिए कह रहा है कि बिंदु चार पाँच छः का स्थिति सदिश क्या होगा। अभी मैंने आपको बताया कि यदि कोई बिंदु एक दिया रहा है एक्स वाई जेड तो उसका स्थिति सदिश क्या हो जाता है, उसका स्थिति सदिश हो जाता है, यानी जो एक्स वाई जो जेड बिंदु दिया है उसके साथ में आई कैप जे कैप और के कैप लगा देना है, यानी एक्स के साथ आई कैप, यानी स्थिति सदिश का हो जाएगा चार आई कैप प्लस पाँच जे कैप और प्लस छः के कैप। ये दोस्तों आपका हो गया स्थिति सदिश। चलिए स्थिति सदिश आप समझ गए होंगे। अब देखिए एक सदिश दिया गया है, इसका मोड डाल दिया है। मोड का मतलब होता है दोस्तों मैग्नीट्यूड, या हम लोग उसी को बोलते हैं मापांक, या उसी को हम लोग इसका परिमाण बोलते हैं। तो ध्यान दीजिएगा इसका मैग्नीट्यूड निकालना है। इसका मैग्नीट्यूड निकालने का भी मैंने फार्मूला बताया कि जब कोई एक सदिश दिया रहे तो उसका फार्मूला होता है root under, root under, root under, अब दो के स्क्वायर, देखिए दो का स्क्वायर जोड़ माइनस तीन का स्क्वायर और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा वन का स्क्वायर। अब इसको हम लोग हल कर लेंगे तो चार प्लस नौ प्लस वन, इसको जब हम लोग हल करेंगे तो नौ चार तेरह और एक चौदह होगा, यानी रूट चौदह इसका आंसर हो गया। चलिए मैं उम्मीद करता हूँ आप सीख गए होंगे। अच्छा सेकंड क्वेश्चन कहता है सदिश उन्नीस आई कैप प्लस पाँच जे कैप माइनस छः के कैप, यानी इस तरह से प्रश्न न पूछ करके आपसे पूछ देगा कि सदिश उन्नीस आई कैप प्लस पाँच जे कैप माइनस छः के कैप का मापांक क्या होगा। देखिए क्वेश्चन बस क्वेश्चन अलग अलग है लेकिन दोनों का अर्थ एक ही है, यानी इसमें केवल मोड डाल दिया, इसमें मापांक पूछ दिया है। तो कुछ नहीं, बस इसका फॉर्मूला लगा देना है। तो क्या हो जाएगा इसका फार्मूला, रूट अंडर उन्नीस का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर और प्लस माइनस सिक्स का स्क्वायर। तो ध्यान दीजिएगा क्या हो जाएगा, उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है तीन सौ इकसठ, रूट अंडर पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस और छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस। तो इसको जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह और एक बारह, छः तीन दो पाँच और पाँच छः ग्यारह और एक बारह और यहाँ तीन और एक चार हो जाएगा, यानी रूट अंडर चार सौ बाईस हो जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ये समझे होंगे। तो आप लोग के लिए एक प्रश्न दे रहे हैं जो आपको कमेंट बॉक्स में उसका आंसर बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए, आपका जो क्वेश्चन है ये है कि यदि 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 वेक्टर ए बराबर थ्री आई कैप प्लस पाँच J cap minus six K cap हो तो हो तो इसका मापांक इसका मापांक क्या होगा। चलिए दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ये समझे होंगे। और आपके पास प्रश्न ये है, वेक्टर ए बराबर थ्री आई कैप प्लस पाँच जे कैप माइनस छः के कैप, तो इसका मापांक पूछ रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को अगर नया है इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फ़ायदा मिल सके। चलिए तो फिर मिलते हैं आपसे अगले नए वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।